आज हम लोग जो गेट में आपको टॉपिक देखेंगे उसमें thermodynamics में दे रखा है different thermodynamic process and work done in the thermodynamic process, उसको आज हम लोग देखेंगे। Ideal gas and real gas क्या होता है उसके बारे में देखेंगे। तो आप लोग जल्दी से ज्वाइन कीजिए, ठीक है, ज्वाइन कीजिए ताकि टॉपिक स्टार्ट किया जा सके। इसमें देखो, इसमें मेरा दिख रहा है ठीक से, देखो। तो आज हम लोग टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, थर्मोडायनामिक प्रोसेस, डिफरेंट टाइप्स के प्रोसेस देखेंगे, आइडियल गैस देखेंगे, रियल गैस देखेंगे, ये सारे टॉपिक आज हम लोग देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं हम लोग ideal gas and real gas क्या होता है। Ideal gas and real gas में क्या डिफरेंसेस है, क्या होते हैं, इसके बारे में आज हम लोग देखेंगे। जल्दी जल्दी ज्वाइन कीजिए सभी लोग।
ज्वाइन कीजिए जल्द से जल्द ताकि स्टार्ट करें क्लास को। वेट कर रहा हूँ मैं, <clears throat> जितना जल्दी आप लोग ज्वाइन करेंगे उतने जल्दी स्टार्ट करेंगे। हमने 8 बजे का टाइम दिया था, थोड़ी सी लेट हो गया, 8:02 या 3 मिनट पे मैंने स्टार्ट किए हैं, तो आप लोग ज्वाइन कीजिए। Ideal gas and real gas में क्या डिफरेंस है, इससे क्वेश्चन आते हैं। अभी आपने देखा था जो GATE 21 हुआ है उसमें कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर पे एक क्वेश्चन आया है इसमें, तो इसको हम लोग देख सकते हैं और इससे जनरली क्वेश्चन आता ही आता है, या तो थ्योरेटिकल होगा या फिर इस तरह के कुछ पूछना है। कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर, तो कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर क्या होता है उसको जरा सा देख लेंगे हम लोग। तो कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर जो होता है जनरली जो रिलेशन हो जाएगा, यहाँ पे देखिए हमने ये m use किया है, तो m के जगह पर अगर आप स्पेसिफिक वॉल्यूम लेंगे तो ये m हट जाएगा। यदि m यहाँ पे आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, स्पेसिफिक वॉल्यूम के टर्म में, तो सारे टर्म्स क्या हो जाएंगे, स्पेसिफिक वॉल्यूम में हो जाएंगे। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से अगर m हट गया तो ये क्या हो जाएगा आपका स्पेसिफिक वॉल्यूम। यदि आप टोटल वॉल्यूम के टर्म में लेंगे तो वहाँ पे, और यहाँ पे अगर स्पेसिफिक वॉल्यूम आप लेंगे तो ये इस तरह से ये we square हो जाएगा, ये आपका वी हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा आपका RT हो जाएगा, ठीक है। अब रही बात की एट the अब कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर क्या होता है तो उसको देखते हैं। तो ये क्या होता है, V equal to Z R T, ये होता है आपका। Z को क्या बोलते हैं हम लोग, कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर बोलते हैं। तो इसको अभी देखेंगे कि Z का क्या वैल्यू होगा आपका आइडियल गैस के केस में, क्या होना चाहिए आपका रियल गैस के केस में, तो ये सारे चीज़ें हम लोग इसको देखेंगे। 5 लोगों ने ज्वाइन किया है, गुड मॉर्निंग एवरीवन। 5 लोगों ने ज्वाइन किया है, गुड मॉर्निंग एवरीवन। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्टार्ट आप ज्वाइन कीजिए ताकि मैं इसे डिस्कस कर सकूँ आगे टॉपिक। ये टॉपिक इम्पोर्टेंट टॉपिक है और इससे गेट से क्वेश्चन आता ही आता है। देखिए होता क्या है कि ideal gas and real gas जो फैक्टर है वो उसको आपको कंफ्यूजिंग पैरामीटर्स हैं, तो बार बार ये चीज़ें पूछता है, पूछता है और ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। अभी भी आप देखें 2021 में आपका जो 2021 में जो क्वेश्चन आपको आए हैं ये कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर से एक क्वेश्चन थे, तो उसको भी हम लोग देखेंगे। पहले थोड़ी सी थ्योरी पढ़ेंगे, थ्योरी पढ़ने के बाद ही हम चीज़ों को क्लियर कर सकते हैं। जब तक थ्योरी नहीं होता तब तक इसको आप क्लियर नहीं कर सकते, तो इसीलिए ऐसा हम लोग इसको देख रहे हैं, ठीक है। तो पहले थ्योरी देख लें, फिर हम लोग इसके बाद ऐसो न्यूमेरिकल के बारे में देखेंगे। जब तक आपको थ्योरी नहीं क्लियर होगा तब तक आप न्यूमेरिकल नहीं कर पाएंगे। जल्दी से ज्वाइन कीजिए, 1 घंटे का मैं क्लास लूँगा, 1 घंटा से ज़्यादा नहीं आप लोग का लूँगा। मात्र 3 कैंडिडेट्स, 3 2, जल्दी जल्दी ज्वाइन कीजिए।
अब मैं 5 मिनट के अंदर स्टार्ट कर दूंगा, क्योंकि ज़्यादा लोगों ने अभी तक तो ज्वाइन नहीं किया है। 5 ही लोग थे, अब 4 लोग हो गए हैं। जल्दी से ज्वाइन कीजिए बच्चे, आपको अगर पढ़नी है thermodynamics तो ज्वाइन कीजिए ताकि हम इसे कंप्लीट कर सकें। मैं कल नाइट में कोशिश कर रहा था बट कुछ टेक्निकल इशू थे जिसकी वजह से मैं कंटिन्यू नहीं कर पाया था। अब अभी मॉर्निंग में सही है। चलिए फिर शुरू करते हैं, क्योंकि जिसको देखना है, जिसको आना है आए, जिसको नहीं आना है नहीं आए। हमें उनका नहीं केयर करना, हमें जो करना है काम वो काम करते हैं, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं कि आइडियल गैस क्या होता है। देखिए हमें क्या करना है, आइडियल एंड रियल गैस को डिफ्रेंशिएट करना है। सबसे पहली बात यह है कि आइडियल गैस, दुनिया में जितने भी गैस हैं कोई भी आइडियल नहीं होता, परफेक्ट आइडियल गैस नहीं है हमारे पास। गैस जो है वो आपका एक्चुअल ही होता है। जो आइडियल गैस है आपका एक पैरामीटर, एक फैक्टर है जिसको हमने कंसीडर किया है कि अगर ये आइडियल होगा तो इस तरह का हो सकता है, ऐसे ये चीज़ें पैरामीटर्स होंगे। जबकि एक्चुअल में क्या एग्जिस्ट करता है, हमारा रियल गैस एग्जिस्ट करता है। और आइडियल गैस जो होता है वो क्या फॉलो करता है, PV equal to MRT जो रिलेशन होता है उसको फॉलो करता है, या PV equal to nRT बोलिए, MRT अगर मास के केस में हम देख रहे हैं तो MRT follow करता है, यदि मोलर के केस में देखेंगे तो NRT follow करता है, ठीक है। ये ideal gas equation PV equal to nRT। जबकि जो रियल गैस होता है वो क्या करता है, वंडर वाल्स इक्वेशन को फॉलो करता है। ये क्या कहलाता है आपका, वंडर वाल्स इक्वेशन कहलाता है, इस इक्वेशन को फॉलो करता है, ठीक है। अब दोनों में क्या डिफरेंसेज है और क्यों डिफरेंसेज है उसको हम लोग देखेंगे। जैसा कि आइडियल गैस जो होता है उसके इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होता है। जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कहने के मतलब बातें ये है कि इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कहने का मतलब है कि दो मॉलिक्यूल्स के बीच में फोर्स जो लगते हैं उसको बोलते हैं हम लोग इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। तो जो आइडियल गैस होता है उसमें ये अज्यूम किया गया है, जनरली ऐसा होता नहीं है, बट जो आइडियल है, जो परफेक्ट गैस है, उसके केस में ये अज्यूम किया गया है कि दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो इंटरेक्शन, दो मॉलिक्यूल्स के बीच में फोर्स जो लग रहा है, जो कोहेसिव फोर्स होता है, जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, उसका मैग्नीट्यूड क्या होता है, जीरो होता है। ये अज्यूम किया गया, ठीक है।
जबकि जो आपका जो रियल गैस होता है उसमें इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। जब इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होंगे, यही रीजन है जिसके वजह से क्या होंगे, जब इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होंगे तो two molecules will be very close together, तो दोनों जो नंबर्स ऑफ मॉलिक्यूल्स जो होंगे वेरी क्लोज टुगेदर होंगे। तो इसी वजह से क्या होगा कि यहाँ पे ये जो पैरामीटर देख रहे हैं that is known as cohesive correction factor, या इसको आप बोलेंगे प्रेशर करेक्शन फैक्टर आप बोल सकते हैं। A upon we square जो है ये क्या है आपका प्रेशर करेक्शन फैक्टर है। क्या हो रहा है, प्रेशर इंक्रीज कर रहा है। क्यों? जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था उसके वजह से क्या हो गया, हमारा प्रेशर इंक्रीज कर गया। तो ये पैरामीटर उसमें करेक्शन फैक्टर है। और ऑब्वियस सी बात है जब मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है तो वेरी क्लोज होंगे, जो मॉलिक्यूल्स होंगे क्या होंगे, एक दूसरे के वेरी क्लोज होंगे, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, डेंसिटी बढ़ जाएगी। डेंसिटी बढ़ जाएगा इसका मतलब वॉल्यूम क्या हो जाएगा इसका, जब डेंसिटी बढ़ गया तो वॉल्यूम ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगा। तो ये देखिए वॉल्यूम जो है माइनस बी, बी क्या है आपका वॉल्यूम करेक्शन फैक्टर, बी को क्या बोलते हैं हम लोग, वॉल्यूम करेक्शन फैक्टर बोलते हैं। और आर तो आप जानते हैं यूनिवर्सल गॉस कांस्टेंट, टी है। तो इसको बोलते हैं हम लोग वंडरवाल इक्वेशन, जो जनरली यूज होता है किसके लिए, in case of the real gas. और ये क्या है हमारा आइडियल गैस है। आइडियल गैस में क्या होता है, there is no intermolecular force of attraction, there is no variation of the specific heat with the temperature. But in case of the real gas there is a intermolecular force of attraction between the molecules as well as the specific heat vary with the temperature. CPCB का वैल्यू जो है वो टेम्परेचर के साथ क्या करेगा, वेरी करेगा। जबकि आइडियल गैस का क्या होता है, जो स्पेसिफिक हीट होता है सीपी एंड सीवी का जो वैल्यू होता है वो टेम्परेचर के साथ नहीं वेरी करता है, वो क्या होता है, रिमेन्स कांस्टेंट होता है। तो दोनों में ये डिफरेंस है, आइडियल गैस और रियल गैस में क्या डिफरेंसेस है। आइडियल एंड रियल गैस की अगर बात करें तो आइडियल गैस क्या है आपका, जो आइडियल गैस है उसमें there is no intermolecular force of attraction, PV equal to RT का पे फॉलो करता है। ये क्या होता है आपका वंडरवाल्स इक्वेशन को फॉलो करता है। ये हमारा वंडरवाल्स इक्वेशन है, P plus A upon V square and V minus B equal to RT, ठीक है। तो ये फॉलो करता है। अब जो क्वेश्चन जो आया है गेट से अभी जो आया है उसके बारे में अभी हम लोग देखते हैं कि ये जो आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या आया था, ये क्वेश्चन आया था कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर निकालने का। तो कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर की अगर बात करेंगे तो वो उसके लिए तो हमें रिलेशन चाहिए, तो वो क्या होता है, ये PB equal to ZRT, ठीक है। तो Z क्या है, Z is a compressibility factor. तो कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर जो होता है Z, उसका वैल्यू क्या होगा आइडियल गैस के लिए, रियल गैस के लिए, उसको जरा सा देखते हैं। तो ये क्लियर हो गया, जो तीन पॉइंट्स मैंने लिखे थे वो क्लियर है आपको। फर्स्ट क्या बोल रहा है कि ideal gas always obey the PV equal to MRT relation, van der Waals, whereas real gas obey the van der Waals equation. Ideal gas there is no intermolecular force of attraction between the molecules in the ideal gas, whereas there is a intermolecular force of attraction in the real gas. A specific heat of the capacity of the ideal gas does not change with the temperature, where the specific heat capacity of the real gas changes with the temperature। ठीक है, तो ये तीन पैरामीटर्स थे जो हमने क्लियर कर दिए। अब देखते हैं कि कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर क्या होता है और कैसे वेरी करता है रियल गैस और आइडियल गैस के लिए। तो इसको जरा सा देखते हैं। देखिए तो ये रिलेशन है हमारा PV, V क्या है, specific heat equal to Z R T। तो ये कैसे वेरी करता है इसको हम लोग देखते हैं। तो जब आपका PV equal to Z R T होता है तो Z equal to क्या हो जाएगा हमारा कि RT upon PV। ठीक है, एंड यही Z क्या है आपका, यही कहलाता है आपका कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर, यही होता है हमारा कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर होता है। यदि आपका Z का वैल्यू केस फर्स्ट, यदि केस फर्स्ट में देखें if Z equal to 1 तब क्या हो जाएगा आपका, तब आपको सिंपल सा वैल्यू क्या आ जाएगा, जो आइडियल गैस इक्वेशन होता है PV equal to RT का रिलेशन आ जाएगा। इसका मतलब क्या होगा कि जितने भी गैस होंगे जिसमें Z equal to 1 आएगा वो क्या करेगा आपका आइडियल गैस इक्वेशन को फॉलो करेगा। That means कहने का मतलब है कि all gas follow the this equation PV equal to nRT, PV equal to RT और Z equal to 1 होगा तो ये क्या कहलाएगा आपका, ये आइडियल गैस का इक्वेशन है। ये क्या आपका आइडियल गैस है, ये आपका आइडियल गैस है। सेकंड, रियल गैस में क्या हो सकता है, केस सेकंड, केस सेकंड क्या है, if Z is greater than 1। दो केसेस हो जाता है, Z is greater than 1 and what, Z is less than 1। दो केसेस हो सकते हैं, Z is greater than 1 and Z is less than 1। इसका मतलब क्या हो गया कि जब Z is greater than 1 हो रहा है, इसका मतलब कि PV is not equal to, PV is not equal to RT, मतलब Z is greater than 1, ये जो 1 था 1 से बड़ा हो जाएगा, तो इसका मतलब आपका ये जो फैक्टर जो आएंगे वो आइडियल गैस इक्वेशन को फॉलो नहीं करेगा। आइडियल गैस इक्वेशन को फॉलो नहीं करेगा तो कौन सा इक्वेशन, वंडरवाल्स इक्वेशन को फॉलो करेगा और वो आपका रियल गैस होता है। अगर हम डायग्राम की बात करें तो जनरली क्या होता है, जो हम कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर देखते हैं, आइडियल गैस क्या होता है, लो प्रेशर पे ही वैलिड होता है, 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर से 2 एटमॉस्फेरिक प्रेशर तक ही ये वैलिड होता है। तो अगर आप देखेंगे ये आपका 1 ATM है, ये आपका 2 है, ठीक है, और इस तरह से आपका 3 4 इस तरह से वेरी कर रहा है। सपोज that हमने मान लिया कि 1 है, ये आपका 10 है, ये आपका 20 है, ठीक है, ये आपका 0.5 है, ठीक है, ये आपका ये 0.5, ये हो गया आपका 0.25 एक्सेट्रा, एंड ये हो गया 0, और इधर क्या हो गया आपका, ये आपको ये आपका प्रेशर हो गया, ठीक है। एंड आप अगर आप देखेंगे आइडियल गैस के केस में तो ये हो गया, ये आपका आइडियल गैस दिखाएगा किसके लिए, जेड के लिए। जेड का वैल्यू, ये आपका जेड का वैल्यू है, ये आपका जेड का वैल्यू है, ये आपका प्रेशर दिखाएगा इधर, ठीक है। तो इसको अगर हम ड्रॉ करें तो देखें तो ये क्या दिखाएगा हमारा, अगर हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन हमारा ये इस तरह से शो करता है, हाइड्रोजन मोर देन 1 के लिए। उसके बाद नाइट्रोजन भी स्लाइटली इस तरह से शो करता है। यदि आप दूसरे गैस की बात करेंगे तो उस केस में क्या होता है, जो जेड का वैल्यू होता है वो लेस देन 1 आता है इस तरह से, ठीक है, एट the high pressure पे। तो हाई प्रेशर पे ही हम बात करते हैं, 1 एटमॉस्फेयर 2 एटमॉस्फेयर प्रेशर पे जनरली आइडियल गैस जैसे CH4 हो गया, ठीक है, और भी नंबर्स ऑफ गैसेज है वो क्या करते हैं इस तरह से। तो ये कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर डायग्राम है जो इंडिकेट करता है गैस के नेचर को इंडिकेट करता है। ओनली हाइड्रोजन नाइट्रोजन जो है आपका Z is greater than 1 low pressure पे, तो ये भी आपका आइडियल गैस की तरह ही बिहेव करता है। लेकिन जैसे जैसे प्रेशर बढ़ता है हाई प्रेशर पे, जैसे 10 एटमॉस्फेरिक प्रेशर, 20 एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो वहां पे ये आपका रियल गैस की तरह बिहेव करता है, Z should be greater than 1। और जब आपका CH4 या फिर CO2 इसकी बात करेंगे तो ये क्या करेगा, आपका जो हाई प्रेशर होगा वहां पे या आपका low temperature, high pressure low temperature की बात करेंगे तो उस केस में क्या हो जाएगा आपका हाई प्रेशर पे या फिर लो टेम्परेचर पे, ठीक है, या फिर वेरी हाई टेम्परेचर पे, तो उस केस में क्या हो जाएगा, ये आपका compressibility factor should be less than 1। तो ये किसके लिए दिखा रहा है, ये जो यहाँ आप देख रहे हैं Z is greater than 1, यहाँ पर क्या है आपका Z is less than 1, और ये क्या है आपका Z is equal to 1। तो ये किसको इंडिकेट कर रहा है, ये दिखा रहा है आपका आइडियल गैस, ये आपका आइडियल गैस है, ठीक है, और ये आपका रियल गैस को दिखा रहा है, ये आपका रियल गैस को दिखा रहा है। तो इस रिलेशन से एक न्यूमेरिकल है जो गया आया है GATE 21 में, तो उसको हम लोग फाइंड आउट करेंगे। तो ये होता है आपका ideal gas and real gas. Volume correction factor आपने देख लिया, प्रेशर करेक्शन फैक्टर देख लिया। प्रेशर करेक्शन फैक्टर क्यों एड अप हुआ, due to the molecular attraction force की वजह से। जब मोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स हो रहा है तो प्रेशर अट्रैक्शन बढ़ेगा, ठीक है, प्रेशर की वैल्यू मैग्नीट्यूड बढ़ जाएगी और वॉल्यूम का मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा आपका घट जाएगा। क्यों? क्योंकि वॉल्यूम जब मॉलिक्यूल्स क्लोज टुगेदर होंगे तो वॉल्यूम क्या होंगे, कम होंगे, ठीक है। तो ये था हमारा ideal gas and real gas. तो इसी में पूछा है तो 2020 में जेड का वैल्यू, कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर का वैल्यू क्या होगा, सर्टेन कंडीशन दे रखा है, तो आप सिंपल रिलेशन निकाल लगाइए और उसको फाइंड आउट कर लीजिए, ये है उसको। तो ये आप आगे देखेंगे जब हम इसको न्यूमेरिकल कराएंगे तब, पहले थ्योरी देख लें। तो ये कई ऐसे बच्चे हैं जो रिवाइज अभी कर रहे हैं तो रिवाइज कर लेंगे, उसके बाद ही इनसे न्यूमेरिकल बता सकते।
अब हम लोग देखेंगे different thermodynamic process and work done in the thermodynamic process. Ideal gas equation derive करने की जरूरत नहीं है, आपने ऑलरेडी बीटेक में पढ़ रखा है कि कैसे हम आइडियल गैस इक्वेशन को ड्राइव करते हैं, क्योंकि डेरिवेशन आपसे नहीं पूछेगा, आपको सिर्फ आइडियल गैस पूछेगा, रियल गैस के बारे में पूछेगा, रियल गैस क्या होते हैं, उसके इंटरमोलिकुलर जो प्रॉपर्टीज हैं उसके बारे में पूछेंगे, ठीक है। तो आपको उसके बारे में देखना है, आइडियल गैस को देखना है, कुछ न्यूमेरिकल्स आएंगे उसको देखेंगे। तो उसको देखने से पहले अभी हम लोग डिफरेंट डिफरेंट जो थर्मोडायनामिक प्रोसेस है उसको देखेंगे, उसमें जो वर्क डन का जो रिलेशन होता है वो निकालेंगे, फिर उसके T-s diagram देखेंगे, क्योंकि सभी साइकिल के लिए हमें T-s diagram आना जरूरी है। तो साइकिल के जितने भी साइकिल्स हैं उसका जो T-s diagram होगा उसको फाइंड आउट कर लेंगे कि T-s diagram कैसे बनता है, PV diagram कैसे बनता है, वर्क डन कैसे निकलता है, ठीक है। तो ये सारे चीज़ें अब अभी हम लोग देखने जा रहे हैं, ताकि हम आगे अगर न्यूमेरिकल करें थर्मोडायनामिक्स का तो ये चीज़ें अगर आएगा तभी हम न्यूमेरिकल कर सकते हैं। फिर हम लोग फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स देखेंगे, फिर सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स देखेंगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो अभी बहुत है सिलेबस में हमें करने के लिए, बशर्ते कि आपको वन बाय वन ये चीज़ें समझ में आ रही हो। ये मैं तीसरा लेक्चर ले रहा हूँ। सेकंड लेक्चर में मैं टेम्परेचर मेजरमेंट करा रहा था और टेक्निकल फॉल्ट की वजह से मैं उस लेक्चर को पूरा कंप्लीट नहीं करा, बट थ्योरी पार्ट मैंने बता दिया था। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आई होगी। उस पर भी न्यूमेरिकल देखेंगे, ठीक है। पहले इसको देख लेते हैं। तो डिफरेंट थर्मोडायनामिक प्रोसेस देखते हैं। देखिए थर्मोडायनामिक प्रोसेस की अगर बात करें तो सबसे पहला क्या हो जाएगा, आइसोबारिक। ये सब आप लोगों ने बीटेक में पढ़ रखा, आइसोबारिक प्रोसेस। बार किसका यूनिट है? बार जो है आपका प्रेशर का है, इसका मतलब क्या, आइसो मतलब कांस्टेंट, प्रेशर कांस्टेंट प्रोसेस, ठीक है। सेकंड क्या होता, आइसोकोरिक। आइसोकोरिक प्रोसेस, इसमें क्या होता है, वॉल्यूम कांस्टेंट होता है। थर्ड क्या होता है आपका, आइसोथर्मल। इसमें क्या होता है, आइसो किसमें लगा है, थर्मल, थर्मल के साथ टेम्परेचर मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट। उसके बाद फोर्थ होता है एडियाबैटिक, इसमें आपका Q equal to 0 हो जाता है, there is no interaction with the system and the surrounding. And last one is known as polytropic.
पॉलीट्रॉपिक, ठीक है, पॉलीट्रॉपिक सभी के लिए एप्लीकेबल है, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा आपका, इसमें जो होता है P V to the power n equal to constant, ये रिलेशन। ये थर्मोडायनामिक प्रोसेस है जिसे हमें देखनी है। ये थर्मोडायनामिक प्रोसेस में क्या क्या प्रोसेस होते हैं, इसके पीवी डायग्राम कैसे बनते हैं, इसके रिलेशंस कैसे होते हैं, ये सारे चीज़ें हमें इसमें देखनी है, ठीक है। तो हम लोग इसको देखते हैं कि क्या कितने तरह के थर्मोडायनामिक प्रोसेस है, इसमें वर्क डन क्या होता है, ठीक है, और क्या इसका पीवी डायग्राम होगा, क्या इसका T-s diagram होगा, और बाकी भी आप PV से PT, PT से VT कैसे आप कन्वर्ट करेंगे वो प्रोसेस मैं बता दूंगा, आप उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें अभी हम देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं आइसोबारिक प्रोसेस के लिए। आइसोबारिक प्रोसेस क्या कहता है कि आइसोबारिक मीन्स कहने का मतलब कि बार बार किसका यूनिट है, आपका प्रेशर का यूनिट है। तो प्रेशर क्या होना चाहिए, should be constant होनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहला प्रोसेस जो है हमारा आइसोबारिक प्रोसेस है। तो आइसोबारिक को क्या डिफाइन करता है, thermodynamic process in which pressure is remains constant, ठीक है। प्रेशर क्या होना चाहिए, रिमेन्स कांस्टेंट होनी चाहिए। अगर इसका पीवी डायग्राम देखिए तो क्या कर रहा है, प्रेशर should be constant, ठीक है। तो ये हो गया प्रेशर, ये हो गया वॉल्यूम, और इसका अगर हम डायग्राम बनाते हैं तो क्या बनेगा, पीवी डायग्राम की अगर बात करेंगे तो सपोज that ये अगर इनिशियल पॉइंट है, ठीक है, और ये इसका फाइनल पॉइंट है, तो ये क्या करेगा, यहाँ से स्टार्ट करेगा और यहाँ तक आएगा, ठीक है, ऐसे। प्रेशर कांस्टेंट मतलब यहाँ पर क्या है, एक पार्टिकुलर प्रेशर पी नोट है जो क्या है, रिमेन्स कांस्टेंट है ड्यूरिंग the process. तो ये इसमें भी दो प्रोसेस होते हैं, isobaric heating and isobaric cooling, या इसी को आप ये बोल सकते हैं isobaric expansion and isobaric compression, ठीक है। तो कंप्रेशन तो हो नहीं सकता क्योंकि प्रेशर कांस्टेंट है, ठीक है। तो आप इधर की ओर जा रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है तो एक्सपेंशन कहलाएगा, जब वॉल्यूम घटेगा तो कंप्रेशन कहलाएगा, and with respect to volume. इसको आइसोबारिक हीटिंग भी बोलते हैं। जब आप हीट सप्लाई करेंगे तो क्या हो रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है, जब हीट यहाँ से निकलेगा तो क्या हो जाएगा, वॉल्यूम घट रहा है, ठीक है। तो आइसोबारिक एक्सपेंशन और आइसोबारिक कंप्रेशन, ये हो गया इसका पीवी डायग्राम। अगर आपको सपोज that work done निकालना है तो आप क्या करेंगे, ये एरिया फाइंड आउट कर लेंगे तो हमें क्या निकल जाएगा, वर्क डन फाइंड आउट हो जाएगा। तो यहाँ से यहाँ तक का जो वॉल्यूम डिफरेंस हो गया, डेल we हो गया, ठीक है, और ये आपका प्रेशर पी नोट है। तो एरिया निकालेंगे तो रेक्टेंगुलर एरिया क्या होता है आपका, इसका अगर एरिया निकाले तो work done W net equal to क्या हो जाएगा आपका, ये पी not, यहाँ से यहाँ तक लेंथ हो गया पी not, और ये हो गया आपका इंटू डेल्टा we, ठीक है। इन जनरल क्या होता है कि work done equal to P into delta V, यही होता है आपका जनरल फार्मूला कि वर्क डन क्या होता है आपका ये। अब डिपेंडिंग ऑन कि ये पॉजिटिव है या निगेटिव है, ये डिपेंड करेगा डेल्टा we पे। अगर change in the volume positive होगा, if delta V If delta V is positive, ठीक है, तो work done is also positive. इसका मतलब क्या हो गया कि वर्क डन पॉजिटिव है तो work done by the system, it means, इसका मतलब हो गया कि work done, it means work done by system, system के द्वारा वर्क डन हो रहा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका फर्स्ट। सेकंड, यदि आपका delta V, if delta V equal to negative, ठीक है, तब क्या हो जाएगा, work done is equal to negative. इसका मतलब क्या हो जाएगा कि work done on the system, work done on the system. ये सब आप लोग जानते हैं, ये सिर्फ रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बता रहा हूँ कि work done by the system क्या होगा, work done on the system क्या होगा। ये यदि एक्सपेंशन का केस हो रहा है, ये नहीं है, सिर्फ इधर है, तो ये क्या हो जाएगा आपका पॉजिटिव हो जाएगा। यदि ये कंप्रेशन का सिस्टम होता तो क्या होता, ये निगेटिव होता। तो ये आपका प्लस माइनस किस पे डिपेंड करेगा, depending on the change in the volume. So ये वॉल्यूम जो चेंज हो रहा है वो आपका पॉजिटिव है या निगेटिव है, इस पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका पीबी डायग्राम। अब इसका अगर हम पीबी डायग्राम से अगर पीटी डायग्राम कन्वर्ट करना हो तो देखिए कि कैसे करेंगे। ये हो गया पी एंड टी। जैसा कि प्रेशर कांस्टेंट है तो हम लोग आइडियल गैस इक्वेशन लगाए यहाँ पे, तो आइडियल गैस इक्वेशन क्या कहता है कि PV equal to RT। अब आपका प्रेशर कांस्टेंट हो गया तो हमें क्या करना है, PT convert करना है। तो प्रेशर is constant, तो आपका प्रेशर कांस्टेंट में एक पर्टिकुलर पॉइंट प्रेशर यही रहेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका, ये होगा आई पॉइंट, ये हो गया एफ। जब आप हीट सप्लाई करेंगे तो क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा। जब हीट यहाँ से निकलेगा तो क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आइसोबारिक हीटिंग, आइसोबारिक हीटिंग। जब टेम्परेचर बढ़ेगा, जब टेम्परेचर घटेगा तो क्या बताएंगे इसको, आइसोबारिक कूलिंग। ये हो जाएगा आपका आइसोबारिक कूलिंग, ठीक है। तो ये दो तरह के, ये हो गया पीटी डायग्राम। अगर वीटी डायग्राम की बात करेंगे तो वीटी डायग्राम क्या हो जाएगा, इसको देखते हैं।
यहाँ से देखिए प्रेशर कांस्टेंट है तो क्या आ जाएगा हमारा, ये हो जाएगा कि V is equal to MRT upon P। इसको हमने ब्रेक कर दिया, स्पेसिफिक वॉल्यूम था, इसको टोटल वॉल्यूम अपॉन इसमें ले आया, तो प्रेशर कांस्टेंट हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा आपका कि MR upon P into T, ये कांस्टेंट हो गया, तो V is equal to हो गया कांस्टेंट हो। This is the linear relation, कि क्या आ रहा है आपका लीनियर रिलेशन आ रहा है, y equal to mx का रिलेशन आ रहा है। मतलब ये कैसे आएगा, ये जो टेम्परेचर, ये जो बनेंगे VT diagram ऐसे बनेगा, पासिंग थ्रू the origin, मतलब इनिशियल पॉइंट यहाँ पे ऐसे, ये हीटिंग हो गया, ये कूलिंग हो गया, ठीक है। ये है आपका पॉइंट I, ये है आपका पॉइंट F, इसके रिस्पेक्ट में टेम्परेचर हो जाएगा, ये हो जाएगा TI, इसके रिस्पेक्ट में टेम्परेचर हो जाएगा, ये हो जाएगा TF। आप सोच रहे होंगे कि ये सब चीज़ें क्यों बता रहा हूँ, ये सब चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ कि जब आपको साइकिल से न्यूमेरिकल आएंगे तो ईजिली आप इसको आइडेंटिफाई कर सके, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी अगर आपको क्लियर नहीं होगा। तो ये हो जाएगा आपका VF। तो ये हो गया इसका PV diagram, PT diagram and VT diagram. Net diagram, main जो डायग्राम है वो हमें क्या देखना है, TS diagram. तो TS diagram को देखते हैं कि कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। चलिए इसको हटाएं। तो वर्क डन आपको फाइंड आउट हो गया कि आइसोबारिक प्रोसेस में हम कैसे वर्क डन फाइंड आउट करेंगे। वर्क डन यदि पॉजिटिव होता है तो उसका मतलब क्या है, वर्क डन यदि निगेटिव होता है तो उसका मतलब क्या है। जब पॉजिटिव होगा वर्क डन तो उसको क्या बोलेंगे, work done by the system. जब निगेटिव होगा तो क्या बोलेंगे, work done on the system. ये डिपेंड करेगा कि सिस्टम वर्क डन कर रहा है या सिस्टम पे वर्क डन हो रहा है। सिस्टम पे वर्क डन होगा तो निगेटिव, सिस्टम के द्वारा वर्क डन होगा तो पॉजिटिव, ठीक है। तो ये था आपका आइसोबारिक प्रोसेस। सिंपल तरीका है आइसोबारिक प्रोसेस में पीवी डायग्राम का एरिया निकाल दीजिए, वो बताएगा कि नेट वर्क डन उस थर्मोडायनामिक प्रोसेस में जो हुआ है वो आपको फाइंड आउट हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे सिंपल तरीका होता है आइसोबारिक और आइसोकोरिक सबसे सिंपल होता है। अब हम लोग देखते हैं TS diagram. TS diagram अगर हमें ड्रॉ करना है तो कुछ चीज़ें जनरली हमें TS diagram पे ही फोकस करना है। ये तो मैंने आपको बता दिया आपको रिमाइंड करने के लिए, लेकिन TS diagram ही मेन हमारा फोकस होना चाहिए क्योंकि TS diagram की ज़्यादा ज़रूरत हमें पड़ती है। देखिए अब TS diagram draw करना है तो जनरली हम लोग क्या जानते हैं कि DS equal to delta Q upon T, यही जानते हैं एट the constant pressure, क्योंकि कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस चल रहा है तो चेंज इन the entropy क्या होता है, net heat supply upon T, ये आता है हमारा एंट्रोपी। अब जैसा ही कि ये कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है तो इसमें जो हीट सप्लाई हुआ होगा डेल्टा Q equal to क्या हो जाएगा, P MCP and क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका dt। Temperature का डिफरेंस डेल्टा टी है तो ये क्या हो जाएगा, dt हो जाएगा। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके जगह पे डेल्टा क्यू पी के जगह पे पुट कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा MCP dt upon T।
इससे आता है क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा MCP नीचे आ जाए तो ये क्या हो जाएगा ds upon MCP is equal to dt upon T। Clear, सही है। अब आप क्या लिख सकते हैं कि dt, ये आप इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं कि dt upon T equal to एक ही बात हो गया कि 1 अपॉन MCP into ds। अब दोनों ही तरफ इंटीग्रेट कर दीजिए। जब इंटीग्रेट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा हमारा कि ln T is equal to इसका क्या हो जाएगा S upon MCP and plus constant, ठीक है। अब आप बाउंड्री कंडीशन अगर पुट करते हैं, अगर t equal to 0 तो हीट इक्वल टू 0 तो 0 आ जाएगा, तो c का वैल्यू क्या हो जाएगा 0। तो according to boundary condition c equal to 0, so क्या हो जाएगा हमारा कि ln T is equal to S upon MCP, ठीक है। तो t equal to क्या आ जाएगा, t equal to आ जाएगा e to the power exponential S upon MCP। एक तो ये रिलेशन आया। दूसरा रिलेशन यहाँ से देखिए हमें ये आ सकता है कि जो डायग्राम होगा उसके लिए हम यहाँ से रिलेशन निकाल सकते हैं कि dt upon ds का वैल्यू क्या होगा। तो यहाँ से देखें तो ये क्या हो जाएगा dt upon ds is equal to what, T upon MCP। ये क्या है आपका at the constant pressure. Constant pressure पे देखें तो क्या होगा, तो पार्टिकुलर टेम्परेचर होगा, ठीक है। तो टेम्परेचर अपॉन MCP ये हमारा स्लोप आ रहा है। तो हमें क्या करना है, इसका डायग्राम ड्रॉ करना है। तो ये क्या आया, ये आपका कि कैसा इक्वेशन आ रहा है, हाइपरबोलिक इक्वेशन आएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे डायग्राम बनाइए, ये हो गया T and ये हो गया S, ठीक है। जब T equal to I था तो एंट्रोपी क्या हो जाएगा SI, ठीक है। और T equal to इसका इक्वेशन कैसा बना, हाइपरबोलिक जो होता है e to the power x का ग्राफ ऐसे बनता है, इस तरह से आपको याद होगा, ऐसे बनता है, ठीक है। तो let us consider ये हमारा इनिशियल पोजीशन है आपका SI, ठीक है, ये आपका फाइनल पोजीशन है SF। तो यहाँ से जो ये चला ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा TI and ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका TF, ठीक है। तो ये आपका रिलेशन बन गया, ये क्या है आपका, यही है आपका TS diagram, ठीक है। हीटिंग एंड कूलिंग की बात करेंगे तो फिर आप इसको ऐसे दिखा दीजिए कि हीटिंग में ऐसे, कूलिंग में ऐसे। तो ये बनेगा इसका TS diagram, किसका, आइसोबारिक प्रोसेस के लिए। तो मैंने क्या बताया, मैंने आपको क्या चीज़ें बताएं, आपको मैंने पहले सबसे पहले बताया PV diagram कैसे बनेगा, उसके बाद बताया PT diagram कैसे बनेगा, फिर बनाया VT diagram कैसे बनेगा, ठीक है। फिर आपको बताया कि TS diagram कैसे बनेगा। तो TS diagram हम ऐसे बनाएंगे, यदि हीटिंग का केस हो रहा है, क्वेश्चन में आपको दे रखा होता है कि हीटिंग है या फिर कूलिंग है। यदि आइसोबारिक हीटिंग का केस होगा तो ये बनेगा TS, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ेगा, यदि कूलिंग होगा तो टेम्परेचर घटेगा, ठीक है। तो ये हमारा TS diagram बन रहा है, TS diagram बन गया। अब इसमें एक चीज़ ये ध्यान रखना कि dt upon ds, ये जो स्लोप जो बनेगा, ये जो कर्व है, इसका जो स्लोप अगर निकालना है तो हम इस रिलेशन से निकालेंगे। अगर कोई पार्टिकुलर पॉइंट आपने ले लिया, suppose that let us consider this is a particular point and we have to calculate the slope of the tangent at on this curve at this particular point, तो उस पार्टिकुलर पॉइंट का हम टेम्परेचर ले लेंगे और यहाँ पे हम इस रिलेशन से T upon MCP, ये इसका स्लोप होगा, तो यहाँ से हम ऐसे टेंजेंट डालेंगे जो क्या करेगा, जितना स्लोप होगा उतना वो क्या करेगा, इससे टेन थीटा का वैल्यू होना चाहिए, ठीक है। तो ये किसका है, ये स्लोप है आपका आइसोबारिक प्रोसेस का। इसको आप अभी देखिएगा, अभी हम कंपेयर करेंगे आइसोबारिक एंड आइसोकोरिक में। जो क्वेश्चन आपको आता है एग्जाम में कि दोनों में से किसका स्लोप के बारे में पूछा जाता है, तो ये क्वेश्चन आएगा, तो इसीलिए मैंने ये रिलेशन निकाल के रखा है, इसको हम आगे यूज करेंगे। तो आइसोबारिक प्रोसेस आपको क्लियर हो गया। आइसोबारिक प्रोसेस में कैसे हम पीवी डायग्राम ड्रॉ करते हैं, ये तो ईजी है, PV diagram, PT diagram, VT diagram and क्या है आपका ये TS diagram. ये हमने TS diagram बनाया, हाइपरबोलिक फंक्शन आ रहा है, तो इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, exponential to the power S upon MCP आ रहा है, तो हम लोग यहाँ से T and इसके में रिलेशन फाइंड आउट कर लेंगे। तो ये था आपका <coughs> आइसोबारिक प्रोसेस। तो आपका ये गेट में आता है क्वेश्चन, आपको दे रखा है सिलेबस में, इसीलिए मैं इसको करा रहा हूं ताकि आपको रिवाइज हो जाएगा। फिर इसके बाद हम लोग इस पर न्यूमेरिकल देखेंगे, क्योंकि न्यूमेरिकल में डायरेक्ट चला जाऊं, कई ऐसे बच्चे हैं जिनको ये चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, तो ये चीज़ें लेफ्ट आउट हो जाता है, इसीलिए मैं इस चीज़ को रिवाइज करा रहा हूँ। ये मत सोचना कि छोटे बच्चे की चीज़ें, ये तो सर बता रहे हैं, छोटे बच्चों की चीज़ें नहीं हैं, ये कंसेप्चुअल चीज़ें हैं। यही सब चीज़ें अगर thermodynamics में आपको क्लियर होंगे तभी आप आगे कर पाएंगे, अदरवाइज thermodynamics का क्वेश्चन टच करना भी आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। जितने भी साइकिल आप स्टडी करेंगे सभी में आपका TS diagram है, और TS diagram जब आपको क्लियर होंगे तभी आप आगे क्वेश्चन सोल्व आउट कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड क्या है हमारा, सेकंड जो है हमारा isochoric process. First process isobaric हमने खत्म कर लिया, अब आपका क्या है आइसोकोरिक। इसमें क्या होता है, इसमें आपका वॉल्यूम कांस्टेंट होता है। देखिए ये ऐसे थर्मोडायनेमिक प्रोसेस है जिसमें कि वर्क डन जो होगा, नेट वर्क डन जो आपका होता है वो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। इसमें वर्क डन कुछ भी नहीं होता, क्यों? क्योंकि change in the volume zero, तो चेंज इन the volume यदि जीरो होगा तो वर्क डन क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इसका अगर पीवी डायग्राम देखें, डिफाइन क्या करेंगे, a thermodynamic process under which the volume is remains constant is known as isochoric process. जिसमें क्या होगा, वॉल्यूम रिमेन्स कांस्टेंट होगा, वो क्या कहलाएगा आपका, आइसोकोरिक प्रोसेस होगा। तो सपोज that हमें क्या बनाना है, पीवी डाई, ये हो गया पी एंड ये हो गया वी, मतलब एक टैंक है, ये एक टैंक है, ठीक है, इस तरह से इसमें सर्टेन लिक्विड या गैस आपने पैक कर दिया है, इस तरह से ये भरा हुआ है, ठीक है, और इसको आप यहाँ से हीटिंग करना स्टार्ट कर दिए, ये हीट कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें कोई भी ना एक्सपेंशन होगा ना कंप्रेशन होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ जो है आपका वॉल्यूम रिमेन्स कांस्टेंट है, वॉल्यूम फिक्स होगा, वॉल्यूम चेंज नहीं होगा। तो ये क्या कहलाएगा आपका, ये कहलाएगा आपका आइसोकोरिक प्रोसेस कहलाएगा, क्योंकि वॉल्यूम कांस्टेंट है। क्लियर, ठीक है। तो वॉल्यूम कांस्टेंट है तो ये क्या कहलाएगा आपका, आइसोकोरिक प्रोसेस कहलाता है। ये हमारा आइसोकोरिक प्रोसेस है। अब इसका अगर कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है तो वॉल्यूम कांस्टेंट होगा, इसका मतलब है कि एक पार्टिकुलर वॉल्यूम पे ये प्रोसेस फॉलो करेगा ऐसे। ये आपका वर्टिकल लाइन ऐसे बनेगा। क्यों बनेगा? क्योंकि वॉल्यूम should be constant. तो वॉल्यूम कांस्टेंट तभी होगा जब एक पार्टिकुलर वॉल्यूम पर ही फिक्स होगा, मतलब VI is equal to VF। दोनों ही पॉइंट के क्या होगा, ये पॉइंट आपका VI है, ये आपका I है एंड ये पॉइंट आपका F है। तो ये क्या हो जाएगा, VI is equal to VF, मतलब PI pressure तो चेंज करेगा बट क्या होगा, वॉल्यूम कांस्टेंट होगा। तो ये क्या कहलाएगा हमारा, आइसोकोरिक प्रोसेस कहलाएगा। इसको क्या बोलेंगे हम लोग, आइसोकोरिक प्रोसेस बोलेंगे, मतलब कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस बोलेंगे इसको। क्यों? क्योंकि ड्यूरिंग the process क्या है, वॉल्यूम कांस्टेंट है, वॉल्यूम कांस्टेंट होगा। अब इसका अगर आपको बोला जाए कि एरिया निकालिए इस पार्टिकुलर लाइन का, तो एरिया क्या होगा, जीरो, कुछ भी नहीं आएगा एरिया, क्योंकि वर्क डन इक्वल टू क्या होता है, work done equal to work done W is equal to क्या होता है, P into delta V। There is no change in the volume, तो वॉल्यूम में चेंज कुछ नहीं हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, W equal to 0, ठीक है। तो आइसोकोरिक प्रोसेस के दौरान जब आइसोकोरिक प्रोसेस होता है उसमें वर्क डन का वैल्यू क्या होता है, ऑलवेज जीरो होता है, कुछ भी वर्क डन इसमें नहीं होता, नेट वर्क डन क्या हो जाएगा इसमें, जीरो होगा, ठीक है। तो ये वर्क डन क्या होता है आपका, आइसोकोरिक प्रोसेस में वर्क डन जो हो जाएगा वो जीरो आएगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए कि आइसोकोरिक प्रोसेस में work done, net work done कितना आएगा, वो जीरो आता है। क्लियर? चले आगे है, हमें देखना है पीटी डायग्राम, बीटी डायग्राम, ठीक है। तो इसको देख लें। तो पीटी डायग्राम अगर वीटी डायग्राम देखना है उसके बाद देखेंगे हम लोग T-s diagram. तो ये हो गया हमारा पीवी डायग्राम। तो इसका अब हम लोग क्या बनाते हैं, बीटी डायग्राम बनाते हैं। तो बीटी डायग्राम तो ड्रॉ करना इजी है, क्यों? क्योंकि वॉल्यूम कांस्टेंट है, ठीक है। तो हमें ऐसा लाइन ड्रॉ करना है जिसमें वॉल्यूम we and T, तो क्या होगा, वॉल्यूम कांस्टेंट, तो ये होगा आपका ऐसे, ये हो गया इनिशियल पॉइंट, ये हो गया आपका फाइनल पॉइंट। यहाँ देखिए वॉल्यूम कांस्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे टेम्परेचर जो होगा वो हो जाएगा TI and यहाँ पे जो टेम्परेचर हो जाएगा TF। अब इसमें भी दो होते हैं, ठीक है, isochoric heating and isochoric cooling. जब आप टैंक में हीट सप्लाई कर रहे होंगे तो ये क्या कहलाएगा, जब एरो इधर जाएगा तो ये कहलाएगा आपका आइसोकोरिक हीटिंग, ये कहलाएगा आपका आइसोकोरिक हीटिंग, एंड ये क्या हो जाएगा आपका आइसोकोरिक कूलिंग। ये आपका हीटिंग एंड कूलिंग। जब हीट सप्लाई करेंगे तब क्या हो जाएगा आपका हीटिंग होगा, जब हीट यहाँ से निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगा आपका कूलिंग होगा। तो ये दो प्रोसेस होता है जिसमें कि VT diagram ऐसे बनता है। तो हमारा VT diagram find out हो गया। तो जब हमें डायग्राम बनाना हो, PV diagram हो गया, VT diagram हो गया, तो दो उसमें होते हैं आपका आइसोकोरिक हीटिंग होंगे, आइसोकोरिक कूलिंग। जब इधर की उधर ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ेगा तो हीटिंग कहलाएगा, जब टेम्परेचर घटेगा तो क्या कहलाएगा हमारा कूलिंग कहलाएगा। तो दो तरह के हो गए। अब इसका PT diagram देखते हैं, ठीक है। तो PT diagram हमें देखना है, PT diagram. तो PT diagram निकालने के लिए हमें आइडियल गैस इक्वेशन लगाना है कि P V equal to M R T। V आपका कांस्टेंट है तो P equal to क्या हो जाएगा M R upon V into 2, ये कांस्टेंट हो गया तो P equal to क्या हो गया K into 2। This is the equation of straight line passing through origin. तो ये कैसा बनेगा, ये बनेगा हमारा ऐसे, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा यहाँ से यहाँ तक, ये आपका इनिशियल पॉइंट है, ये आपका आई है, ये आपका एफ है, ये हो गया आइसोकोरिक हीटिंग, ये हो गया आइसोकोरिक कूलिंग, ठीक है। ये बन गया, ये हो गया आपका TI and ये हो गया आपका TF, ये हो जाएगा आपका PI, ठीक है, एंड ये हो जाएगा आपका PF। तो ये आपने PT, BT, PB ये तीनों डायग्राम देख लिया। अब हम लोगों को क्या देखना है, अब हम लोगों को देखना है TS diagram. जैसा कि अभी हमने देखा था आइसोकोरिक में nature of the curve same आएगा, लेकिन थोड़ी सी इसमें चेंजेज हैं स्लोप में, उसको जरा सा देखेंगे हम लोग कि क्या चेंजेज हैं और क्या उसका इफेक्ट पड़ेगा स्लोप पे, उसको हम लोग इसमें देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर कोई डाउट हो, किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में आके कमेंट कर सकते हैं, और कुछ भी पूछना है तो आप पूछ सकते हैं कि सर ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही है। क्लियर? चले आगे, ठीक है। अब देखिए, अब TS diagram इसका देखते हैं। तो TS diagram निकालने के लिए सबसे पहले हमें तो क्या करना पड़ेगा, रिलेशन फाइंड आउट करना है। एज we know that कि change in the entropy equal to क्या होता है, डेल्टा क्यू अपॉन टी, यही होता है हमारा रिलेशन, ठीक है। जैसा ही कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है तो delta Q at the constant volume क्या हो जाएगा, MCV delta T यानी dt, यही होता है हमारा, ठीक है। कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस में क्या होता है, MCV delta T, where CV is the molar heat specific constant of the constant volume, m is the mass of the gas and delta T क्या है, टेम्परेचर डिफरेंस। तो हम इसमें क्या करें, डेल्टा क्यू का वैल्यू पुट कर दे तो ds equal to क्या आ जाएगा, MCV delta T upon T।
जैसे आपने कांस्टेंट प्रेशर में किया है सिमिलरली इसमें आएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका कि ds upon M C B equal to d T upon T आएगा। अब फिर क्या करें, taking log both side, log both side, अगर दोनों साइड हम लॉग ले लेते हैं तो क्या आ जाएगा हमारा कि एल एन, सॉरी हम इंटीग्रेट करेंगे, not log नहीं, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड। जब दोनों ही साइड आप इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आ जाएगा कि इंटीग्रेशन आप 1 बाई MCV को बाहर निकाल लीजिए, ये हो जाएगा ds is equal to integration d T upon T, ठीक है। अब क्या करें, जो हमारा dt upon T है इस ये क्या हो जाएगा कि S upon MCV and ये आ जाएगा हमारा ln T, ठीक है, and constant plus constant C। Constant C जब बाउंड्री कंडीशन आप पुटअप करेंगे तो जीरो आएगा। इसका मतलब क्या आ जाएगा, अगेन आ जाएगा हमारा कि T equal to e to the power S upon MCV। इससे पहले वाले की में क्या आया था हमें, ये आया था कि T equal to MCP आया था, इसमें क्या आ गया MCB आ गया। अच्छा एक चीज़ और, स्लोप का रिलेशन हमें फाइंड आउट करना है, तो यहाँ पे देखिए इस रिलेशन से हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं स्लोप। तो स्लोप क्या हो जाएगा कि dt upon ds at the constant volume is equal to आ जाएगा T upon MCV, ठीक है। तो ये आपका आ गया किसके लिए स्लोप, ये आ गया कांस्टेंट वॉल्यूम के लिए, ये आया कांस्टेंट वॉल्यूम के लिए, और इससे पहले आपने देखा था कांस्टेंट प्रेशर के लिए। तो अब हम क्या करें, अब हम TS diagram draw करें। ये कितना हाइपरबोलिक फंक्शन है, तो हाइपरबोलिक फंक्शन यहाँ पे बना दें। टेम्परेचर, ये हो गया आपका टेम्परेचर, ये हो गया एंट्रोपी। कैसा बनेगा ग्राफ, ऐसे बनना चाहिए, ऐसे, ठीक है। अब क्या है कि T, ये आपका इनिशियल पॉइंट, यहाँ पे let us consider, ये हो गया आपका इनिशियल पॉइंट, ये हो गया आपका फाइनल पॉइंट, ठीक है। तो ये बन जाएगा हमारा ऐसे कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस, ये आपका TS diagram हो गया, ठीक है। इसके रिस्पेक्ट में टेम्परेचर जो हो जाएगा वो हो जाएगा TI, इसके रिस्पेक्ट में जो टेम्परेचर होगा वो हो जाएगा TF, इसके रिस्पेक्ट में जो एंट्रोपी होगा SI, इसके रिस्पेक्ट में जो एंट्रोपी होगा ये हो गया SF। ये हो गया TS diagram. ये क्या है आपका आइसोकोरिक हीटिंग और ये है आपका आइसोकोरिक कूलिंग। दो प्रोसेस होते हैं आइसोकोरिक में, जब हीट सप्लाई करते हैं तो हीटिंग होता है, जब वहाँ से हीट निकलता है तो क्या होता है, कूलिंग होता है। तो isochoric heating and isochoric cooling, तो दो आपका ये प्रोसेस हो गया, ठीक है।
तो आपने क्या क्या देखा इसमें? आपने इसमें देखा कि work done in the isochoric process, constant volume process, the work done by the system और on the system will be equal to zero. क्यों? क्योंकि there is no change in the volume during the process, so the change in the volume is equal to zero, so work done by the system is equal to zero. As we know that the work done in any thermodynamic process is equal to P into delta V. Here the delta V is equal to zero, so the work done by the system is also equal to zero. Then what is this? This is the PV diagram, indicate that the volume is remains constant. फिर हमने इसको क्या किया था, PT diagram में कन्वर्ट किया था, फिर VT diagram में कन्वर्ट किया, फिर हमने आपको ये T-s diagram के लिए रिलेशन निकाल के आपको बताया। अब दोनों ही केस में देखेंगे तो constant volume process and constant pressure process both are hyperbolic function. लेकिन अब दोनों में कैसे हम फाइंड आउट करें कि दोनों आपका जो ग्राफ जो बन रहा है उसमें कौन सा कि कर्व जो होगा, जो कर्व बनेगा सेम नेचर का बन रहा है, हैविंग सेम नेचर, तो दोनों में से किसका स्लोप ज़्यादा होगा, किसका स्लोप कम होगा। सपोज that आपको दो थर्मोडायनामिक प्रोसेस इस तरह से है कि कंजिक्यूटिवली चल रहा है, एक आइसोबारिक है, दूसरा आपका आइसोकोरिक है, तो उस केस में हम कैसे ड्रॉ करेंगे, तो हम इसमें कंपेयर करते हैं स्लोप का। तो आपने देखा कि जो कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है उसका स्लोप क्या था, T upon MCV, और इसका जो आ रहा है आपका आइसोबारिक का, इससे पहले वाले में मैंने बताया था कि जो आइसोबारिक में जो आपका स्लोप आता है वो कितना आता है कि dt upon ds at the constant pressure is equal to T upon MCP। जरा सा देखते हैं इसको, तो ये क्या है आपका dt upon ds at the constant pressure is equal to T upon MCP and dt upon ds at the constant volume is equal to T upon MCV। अगर दोनों ही इक्वेशन को हम कंपेयर करें, दोनों में कंपेयर करें तो क्या डिफरेंसेज हैं, सोचिए जरा, आपको खुद पता चल जाएंगे। बताइए क्या डिफरेंसेज है, कमेंट करके बताइए। अगर दोनों को हम कंपेयर करें तो इसमें क्या है CP है, इसमें क्या है CB है। एज we know that, हम लोग क्या जानते हैं कि CP is always greater than CB। CP क्या होता है, CP से ज़्यादा बड़ा होता है। तो बाकी जो टर्म है T upon M, T upon M, इसमें भी कांस्टेंट है, सेम ही टर्म है। तो क्या हो रहा है, CP जब बड़ा है तो ऑब्वियस सी बात है ये जो टर्म होंगे, ये जो resultant T upon M CP, ये छोटा होगा, ये क्या होगा, बड़ा होगा। इसका मतलब क्या हो गया कि slope of constant volume curve, जो slope of constant volume curve is greater than slope of the constant pressure curve. ये आपको एग्जाम में पूछता है, मतलब कि जो आइसोबारिक का जो आपका टीएस डायग्राम बनेगा, आइसोबारिक प्रोसेस का जो टीएस डायग्राम बनाएंगे उसका स्लोप क्या होगा, ऑलवेज जो होगा लेस देन होगा आइसोकोरिक प्रोसेस से। तो आइसोकोरिक प्रोसेस का जो टीएस डायग्राम होगा वो क्या होगा आपका, आइसोकोरिक प्रोसेस का टीएस डायग्राम ज़्यादा, टीएस डायग्राम का स्लोप जो होगा वो ज़्यादा होगा, जबकि आपका जो आइसोबारिक है उसका स्लोप क्या होगा आपका कम होगा। क्लियर? ठीक है। तो इस तरह से हम दो, अब रही बात कि अब दोनों को स्लोप जब पता चल गया तो हम कंपेयर कर सकते हैं। सपोज that ये हमारा टीएस डायग्राम, दो टीएस डायग्राम हम बनाते हैं, ये हमारा टीएस है, ठीक है। तो दो कर्व हम लोग लेते हैं, एक कर्व हमने बना दिया ऐसे एंड दूसरा कर्व बना दिया ऐसे, ठीक है। तो दो कर्व बनाया, ये हो गया कर्व 1 एंड ये हो गया कर्व 2। अब आप कंपेयर करके बता सकते हैं कि दोनों में से किसका स्लोप ज़्यादा है। जिसका स्लोप ज़्यादा होगा वो आपका कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है और जिसका स्लोप कम होगा वो क्या है आपका कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है। तो सेम पॉइंट हम उठाएंगे, ये पॉइंट जो है सेम पॉइंट है, इंटरसेक्शन पॉइंट है। इस पर हम लोग क्या करेंगे, दो टेंजेंट डाल देंगे, एक डालेंगे इधर वाले कर्व 1 पे, तो कर्व 1 पे जब टेंजेंट डालेंगे ये डाल दिया, ठीक है, और कर्व 2 पे जब डालेंगे तो ये डालेंगे, कर्व 2 पे जब टेंजेंट डालेंगे इस पॉइंट पे ही, सेम ही पॉइंट पे डालेंगे ऐसे। अगर दोनों में कंपेयर करें तो ये क्या है आपका थीटा 1 एंड ये क्या है आपका थीटा 2। तो here theta 1 is greater than theta 2, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि tan theta 1 is greater than tan theta 2, मतलब कि जो स्लोप आपका, सॉरी ये होगा आपका 2, ये आपका 1, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे आप, ये हो गया 2, ये 1। इसका मतलब क्या है कि कर्व 2 का स्लोप जो है कर्व 1 के स्लोप से ज़्यादा है। तो ये क्या होगा, जो कर्व 2 है ये होगा आपका कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस, ये होगा कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस एंड ये क्या होगा आपका, ये होगा कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस। तो ये आपको कैसे फाइंड आउट हुआ, by the comparing the slope of this two curve. दोनों कर्व को हमने स्लोप कंपेयर कर लिया और इससे हमें फाइंड आउट हो गया कि दोनों में से कौन सा कर्व आपका आइसोबारिक है और कौन सा आइसोकोरिक है, और इसी तरह से हम लोग फाइंड आउट करते हैं। ठीक है, क्लियर? चले आगे। तो ये आपका, ये बार बार आपको यूज होंगे, जो ऑटो साइकिल है, डीजल साइकिल है, ड्यूअल साइकिल है, सभी जगह ये प्रोसेस यूज हो रहा है। तो ये आप बार बार यूज करेंगे तो ये समझना आपको जरूरी है। और जब तक आप ये कर्व नहीं समझेंगे तब तक आप किसी भी साइकिल का टीएस डायग्राम आप नहीं बना पाएंगे। तो इसको आपको समझना जरूरी है।
तो क्या बता दिया मैंने, आइसोबारिक बता दिया, आइसोकोरिक हो गया। अब हम लोग चलते हैं आइसोथर्मल प्रोसेस। आइसोथर्मल प्रोसेस का हम लोग देखते हैं PV diagram, TS diagram and PT diagram, ये सारे डायग्राम हम लोग अभी देखेंगे। ठीक है, तो हम लोग चलते हैं आइसोथर्मल प्रोसेस में। तो आइसोथर्मल प्रोसेस क्या होता है? जो प्रोसेस होता है आपका आइसोथर्मल, आइसोथर्मल जो है third thermodynamic process, isothermal process क्या होगा? टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, that means कि आपका इसमें हीट इंटर करेगा या हीट आउट होगा, temperature should be remains constant होना चाहिए, टेम्परेचर में कोई वेरिएशन नहीं होना चाहिए। तो वैसा प्रोसेस क्या कहलाएगा आपका? आपका कहलाएगा आइसोथर्मल प्रोसेस। तो जरा सा देखिए, अगर हम इसकी क्या कहलाएगा आइसोथर्मल प्रोसेस क्या डिफाइन करेंगे? A thermodynamic process under which there is no change in the, there is no variation in the temperature is known as isothermal process. उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? आइसोथर्मल प्रोसेस बोलते हैं। टेम्परेचर कांस्टेंट है तो टेम्परेचर कांस्टेंट होगा तो हम आइडियल गैस से क्या जानते हैं कि PV equal to MRT, ठीक है। आपका M constant है, R constant है, T भी कांस्टेंट है, इसका मतलब क्या हो गया कि PV equal to constant, ये इक्वेशन आ गया, PV equal to constant, PV equal to constant आ गया। तो हमारा जो ग्राफ जो बनेगा वो क्या बनेगा कि ये देखिए, ये हो जाएगा P equal to K upon V, मतलब Y equal to 1 by X का जो ग्राफ होता है वो बनेगा। सही है, चले आगे। ठीक है, तो इसका अगर आप ग्राफ बनाना चाहते हैं PV diagram, तो देखिए PV diagram ऐसे बनाते हैं, ये हो गया P, ये हो गया B, and 1 by x का ग्राफ कैसे होता है? ऐसे होता है, ऐसे। ठीक है, तो ये हो गया आपका। अब इसमें भी दो होते हैं, जो आइसोथर्मल है उसमें भी दो होता है, isothermal expansion and isothermal compression. ठीक है, तो ये जो प्रोसेस देख रहे हैं इसमें क्या हो रहा है, ये आपका इनिशियल पॉइंट है एंड ये आपका फाइनल पॉइंट है। हो क्या रहा है, इसमें वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है। इनिशियल वॉल्यूम क्या था VI, final volume क्या हो गया VA, initial pressure क्या था PI, ठीक है, एंड फाइनल प्रेशर क्या हो गया इसका PF। ठीक है, तो क्या हो रहा है ड्यूरिंग the process इसका वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है, तो वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है तो हम क्या बोलेंगे, वो एक्सपेंशन बोलेंगे। लेकिन यदि इसका वॉल्यूम डिक्रीज करेगा ड्यूरिंग the process तो ये क्या कहलाएगा, आइसोथर्मल कंप्रेशन। तो दो तरह के होंगे, isothermal expansion, isothermal expansion Isothermal compression. ये दो तरह के थर्मोडायनामिक प्रोसेस होते हैं। आइसोथर्मल में जब आपका वॉल्यूम बढ़ेगा तो आइसोथर्मल एक्सपेंशन हो जाएगा, जब वॉल्यूम घटेगा तो क्या कहलाएगा, आइसोथर्मल कंप्रेशन कहलाएगा। तो ये दो आपका थर्मोडायनामिक प्रोसेस हो गया, ठीक है। अब क्या करें, अब हमें ये पीवी डायग्राम फाइंड आउट हो गया। अब रही बात कि इसमें हमें वर्क डन निकालना है, तो वर्क डन निकालने के लिए आप सिंपल आप ज्योमेट्रिकल रिलेशन से नहीं, क्योंकि ये कोई रेक्टेंगल, स्क्वायर या सर्किल नहीं है जो आप एरिया निकाल सकते हैं, तो हमें by the help of integration ही निकालने होंगे कि इस प्रोसेस में हमें निकालना है वर्क डन। इसका मतलब क्या है कि ये पीबी एरिया, ये जो एरिया आप देख रहे हैं, ये हमें निकालना होगा कि नेट वर्क डन अगर निकालना है तो ये फाइंड आउट करने पड़ेंगे। और इसको निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, by the help of integration ही हमें इसको सॉर्ट आउट करने पड़ेंगे, ठीक है। तो देखिए, जैसा कि आइडियल गैस इक्वेशन लगा रहे हैं, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो यहाँ पे P I V I is equal to लिख सकते हैं कि P F V F is equal to constant, क्योंकि MRT है, ठीक है। या फिर कांस्टेंट के जगह पर क्या लिख सकते हैं आप, यहाँ पे लिख सकते हैं कि MRTI is equal to MRTF। Here TI is equal to क्या है, TI is equal to TF is equal to constant, आपका क्या है, कांस्टेंट वैल्यू। इसमें से कोई भी वैल्यू आप इसमें पुटअप कर सकते हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, वर्क डन निकालना है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि DW जो वर्क डन होता है, वर्क डन क्या है, पाथ फंक्शन है, तो वर्क डन इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा कि P into DV, ठीक है। जो डेल we हो, जो वर्क डन होगा, स्मॉल वर्क डन जो होगा, ये पाथ फंक्शन है, ठीक है। तो वर्क डन इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा, P into DV, ठीक है। तो dV करना है तो हम क्या करें, अब देखिए यहाँ पे दो वेरिएबल है, प्रेशर भी वेरिएबल है और क्या है आपका वॉल्यूम भी वेरिएबल है, दोनों ही वेरिएबल है। तो दो वेरिएबल के टर्म्स में हम इसको लेके नहीं चल सकते, तो हमें क्या करना होगा, दो वेरिएबल को सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये कांस्टेंट के मान लिया, तो ये क्या हो जाएगा हमारा कि PV equal to K, तो आपका क्या हो जाएगा, P equal to हो जाएगा K upon V होगा। यहाँ पे पुटअप कर देते हैं तो ये क्या हो जाएगा कि dB upon V, ठीक है। तो अब क्या करें, तो ये हो गया डेल we, ये आ गया, ठीक है। अब W net equal to क्या हो जाएगा, हम इसको इंटीग्रेट कर देंगे K into dV upon V, and कहाँ से कहाँ तक वॉल्यूम आपका कहाँ से इनिशियल से फाइनल गया है, तो ये हो जाएगा VI to VF, इसको इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है। And dx upon x का इंटीग्रेशन क्या होता है, ln x होता है, ठीक है। तो हम उसको यहाँ पे इंटीग्रेट कर दें तो ये हो जाएगा कि W net is equal to K ln V, ठीक है, ln V, and ये क्या हो जाएगा आपका कि VI minus VF, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा K into क्या हो जाएगा कि ln VF minus ln VI, ठीक है। और इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, K ln VF upon VI। अब रही बात की K का वैल्यू क्या पुटअप करें, तो W net equal to आ गया हमारा ये वैल्यू आ गया, ठीक है। तो ये हमारा आ गया W net. अब हमें K का वैल्यू पुटअप करना है, तो K हम इसमें से कोई भी वैल्यू पुटअप कर सकते हैं, ये भी डाल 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 सकते हैं, कोई भी पुटअप कर सकते हैं। तो W net equal to क्या हो जाएगा, K का वैल्यू पुटअप कर दीजिए, तो ये हो जाएगा आपका कि PI VI ln what VF upon VI। This is the work done in the isothermal process. ये रिलेशन आया क्या इसको, ये आ गया आपको कि work done in the isothermal process में अगर निकालना है तो ये वैल्यू पुटअप कर दीजिए और वर्क डन निकाल लीजिए कि नेट वर्क डन क्या होगा, ठीक है। टेम्परेचर कांस्टेंट है, there is no variation in the temperature. तो जो आइसोथर्मल प्रोसेस होता है उसमें जितना भी हीट देते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता है आपका, यूटिलाइज होता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए तो आइसोथर्मल प्रोसेस में ही होता है, क्योंकि टेम्परेचर में वेरिएशन नहीं हो रहा है। इसका मतलब इंटरनल एनर्जी गैस का क्या है, जो इंटरनल एनर्जी हुई है फंक्शन ऑफ the temperature. यदि टेम्परेचर चेंज नहीं कर रहा है, इसका मतलब जो स्पेसिफिक हीट है, जो इंटरनल एनर्जी है सिस्टम का, वो चेंज नहीं करेगा। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा हीट क्या होगा, यूटिलाइज होगा आपका किसके लिए, सबसे ज़्यादा जो यूज होगा वो वर्क डन के लिए। अगर आइडियल केस की बात करेंगे, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स आप लगाएंगे तो Q equal to क्या होता है कि del Q equal to W plus delta U du, ठीक है। तो change in internal energy zero, इसका मतलब है कि जितना भी हीट आप सप्लाई करेंगे वो टोटल का टोटल कहाँ जाएगा, चेंज इन the, वो टोटल का टोटल यूज होगा टू वर्क डन, ठीक है। तो ये है आपका आइसोथर्मल प्रोसेस। अब इसका अगर डिफरेंट डायग्राम हम देखें तो उसको देख लेते हैं, फिर आपको पॉलीट्रोपिक और एडियाबैटिक बहुत सेम ही तरह का है, तो उसमें कोई ज़्यादा टाइम लगेंगे नहीं, ठीक है। तो इसका अगर आपने पीवी देख लिया, पीटी देखना है तो टेम्परेचर कांस्टेंट ये हो जाएगा पीटी, सॉरी पीटी, तो टेम्परेचर कांस्टेंट है, इसका मतलब ये कैसा कर्व होगा, ऐसे होगा, ठीक है। प्रेशर बढ़ सकता है, प्रेशर घट सकता है, ठीक है, लेकिन टेम्परेचर क्या होगा, कांस्टेंट होगा। देखिए जब प्रेशर बढ़ेगा तो क्या हो जाएगा, ये है आपका आइसोथर्मल कंप्रेशन, ठीक है, आइसोथर्मल कंप्रेशन। ये क्या है आपका आइसोथर्मल एक्सपेंशन, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है।
प्रेशर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है और घट रहा है। जब प्रेशर बढ़ रहा है, ये देखिए ऐसे ऐसे जा रहा है, वॉल्यूम घट रहा था तो प्रेशर आपका बढ़ रहा था, तो हो गया कंप्रेशन हो गया। जब इधर की ओर आ रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है तो क्या हो रहा है, प्रेशर घट रहा है, तो ये एक्सपेंशन हो गया, ठीक है। तो ये आपका पीटी डायग्राम हो गया। अब देखते हैं बीटी डायग्राम। तो बीटी डायग्राम अगर देखेंगे तो बीटी डायग्राम is same, जैसे कि आपका इसमें है, ये हो जाएगा वी, ये हो जाएगा आपका टी, लेकिन इसका सेंस अलग होगा। बीटी डायग्राम की बात करें, टेम्परेचर कांस्टेंट ये हो गया आपका, ठीक है। तो दो डायग्राम। अब देखिए जब एक्सपेंशन हो रहा है तो वॉल्यूम बढ़ रहा है, तो ये हो जाएगा आपका आइसोथर्मल एक्सपेंशन, ये हो जाएगा आपका आइसोथर्मल कंप्रेशन। ये है आपका, इसके में नेचर चेंज है। ये आपका आइसोथर्मल एक्सपेंशन एंड ये है आपका आइसोथर्मल कंप्रेशन, ये ठीक है। तो ये हो गया वीटी डायग्राम। अब क्या बचा हमारे पास, अब बच गया हमें टीएस डायग्राम। तो टीएस डायग्राम भी बना लेते हैं यहीं पे। इसका भी टीएस डायग्राम बनाने में कोई ज़्यादा हमें रिलेशन फाइंड आउट नहीं करना है, तो टीएस डायग्राम बनाना है। टेम्परेचर कांस्टेंट है, ये टी है, ये एस है, तो टीएस डायग्राम कैसा बनेगा, ऐसे, ठीक है। क्या होगा, ये आपका इनिशियल पॉइंट, ये है final point, temperature is constant, तो ये कहलाएगा constant temperature process, that is the TS diagram. क्या होगा, इस तरह से बनेंगे, ठीक है। दो हो आइसोथर्मल एक्सपेंशन, आइसोथर्मल कंप्रेशन, तो उसी हिसाब से ये आपको दिखा रखा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका आइसोथर्मल प्रोसेस। क्लियर है? चले यहाँ तक समझ में आ गया। वर्क डन का रिलेशन आ गया। वर्क डन में कांस्टेंट के जगह पर कुछ भी पुट कर दीजिए, ये पुट कर दीजिए, ये जो भी आपको वो इक्वेशन में दे रखा होगा, क्वेश्चन में दे रखा होगा, वो वैल्यू पुट कर दीजिए, आपको ये फाइंड आउट हो जाएगा। और यही सब जब आप क्वेश्चन करेंगे, साइकिल जब हम लोग सोल्व करते हैं, तो यदि आपको ये कंसेप्ट नहीं क्लियर है तो वहीं पे हम लोग मिस्टेक्स करते हैं, तो इसीलिए इसको समझना ज़्यादा ज़रूरी था। अब देखते हैं हम लोग पॉलीट्रोपिक प्रोसेस या एडियाबैटिक देख लेते हैं, उसी से पॉलीट्रोपिक कर लेंगे। गीला कर। तो ये थर्मोडायनेमिक प्रोसेस के बेस पे साइकिल से आपको क्वेश्चंस आते हैं न्यूमेरिकल्स में। उसका जितने भी आप जो आईसी इंजन के जो पढ़ेंगे आप, जो Otto cycle, diesel cycle, Rankine cycle, Stirling cycle, एक क्वेश्चन आया था कि कौन ऐसे साइकिल है जिसमें कि at least one isothermal process use होता है। तो आपको जब टीएस डायग्राम पता होगा तभी आप समझ पाएंगे कि क्या होगा, ठीक है। तो इसीलिए ये डायग्राम आपको समझना ज़रूरी था। जो बच्चे नहीं समझ पाते हैं साइकिल का, thermodynamics का प्रॉब्लम नहीं कर पाएंगे, इसीलिए बेसिक चीज़ें मैं लेके चला था कि आप लोग बेसिक चीज़ों को समझें, और समझेंगे तभी तो कुछ करेंगे बेटा, जब तक समझेंगे नहीं तब तक करेंगे नहीं। हाँ, जिन्हें लगता है कि मैं तो ये सब जानता हूँ वही गलती करते हैं, ओवर कॉन्फिडेंस जो होते हैं कि मुझे तो ये पता है, उन्हीं वही जाके गलती करके आते हैं, मिस्टेक्स करके आते हैं कि मुझे पता है, लेकिन वहाँ पे जब जाते हैं तो सब लापता हो जाता है। तो पता तो होना ज़रूरी है, ठीक है, लापता होना ज़रूरी नहीं है। इसीलिए अगर चीज़ों को अच्छे से समझना है तो क्लास तो करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। आप लोगों को ज्वाइन करना चाहिए, लाइक करना चाहिए, सब्सक्राइब करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना चाहिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज्वाइन करेंगे तभी तो मैं आपके लिए लेक्चर लेके आऊँगा। अगर लोग ज्वाइन ही नहीं करें तो मैं क्यों लेक्चर बनाऊँ, किसके लिए बनाऊँ? तो आपको ध्यान देना चाहिए। आइए ज्वाइन कीजिए, चीज़ों को सीखें। नंबर्स ऑफ लेक्चर पड़े हुए हैं यूट्यूब पे, अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, वो आपको डिसाइड करना है कि कहाँ क्या मिल रहा है, फ्री में मिल रहा है, कैसा मिल रहा है, इसमें क्वालिटी है या नहीं है, वो आपको डिसाइड करना है। अगर सही लग रहा है तो आप ज़रूर आइए, अपने फ्रेंड को लेके आइए और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, तभी तो हमें पता चलेगा कि कितने लोग ज्वाइन कर रखे हैं, क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं। तो ऐसे लगेगा जैसे मैं बस कराए जा रहा हूँ, ठीक है। तो अब देखते हैं हम लोग एडियाबैटिक प्रोसेस। देखिए एडियाबैटिक प्रोसेस में क्या होता है, ये आइसोलेटेड सिस्टम होता है, there is no interaction with the system and the surrounding. System and surrounding से कोई भी इंटरेक्शन नहीं होता है, मतलब ना सिस्टम से बाहर कुछ जाता है ना बाहर से सिस्टम में कुछ आता है। तो ऐसे प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, एडियाबैटिक प्रोसेस बोलते हैं। ये क्या करता है, ये जो फॉलो करता है, इसमें जो रिलेशन फॉलो होता है that is known as PB to the power gamma equal to constant. या गामा क्या है, गामा गैस कांस्टेंट है, गामा इक्वल टू क्या होता है, CP upon CV, ये होता है रिलेशन। अब रहेंगी बात कि CP क्या है, तो CP है molar specific heat at the constant pressure, CV क्या है, molar specific heat at the constant volume. ये कांस्टेंट प्रेशर और कांस्टेंट वॉल्यूम पे दोनों का जो रेशियो होता है यही कहलाता है आपका गामा कहलाता है। इसमें मोनोएटॉमिक, डायटोमिक और ट्राइएटॉमिक गैस होता है। मोनोटॉमिक के लिए 1.67, डायटोमिक के लिए 1.41, ट्राइएटॉमिक के लिए 1.33 गामा का वैल्यू चेंज होता है, ठीक है। तो ये रिलेशन होता है। अगर एडियाबैटिक प्रोसेस की बात करें, there is no interaction with the system and the surrounding, तो उस केस में अगर आप पीवी डायग्राम बनाएंगे तो ये देखिए, ये ऑलमोस्ट क्या होता है, जो आपका constant pressure constant temperature process था उस तरह का बनता है, लेकिन इसका स्लोप थोड़ा सा डिफरेंट होता है उससे, जो स्ट्रिप बनता है इसका स्लोप, ठीक है। तो ये बन जाएगा कैसे, ऐसे, ठीक है। ये आपका एडियाबैटिक प्रोसेस हुआ। इसमें भी दो तरह के प्रोसेस होंगे, क्या हो जाए एडियाबैटिक एक्सपेंशन, एडियाबैटिक कंप्रेशन। ये आपका P है, ये आपका V है। क्यों? क्योंकि अभी हमने बनाया था y equal to क्या बनाया था, हमने जो ग्राफ बनाया था y equal to 1x, ये आपका आइसोथर्मल प्रोसेस में। अब क्या आ गया y equal to x to the power gamma, तो ये चीज़ें क्या हो जाएंगी और छोटा होता जाएगा, मतलब ये चीज़ें बड़ा होगा नीचे वाला, और जो रिलेशन y का वैल्यू आएगा छोटा आएगा, तो ये स्ट्रिपनेस बढ़ जाती है इसकी, ठीक है। अगर दोनों का स्लोप में कंपेयर करेंगे तो आप इसमें भी स्लोप कंपेयर कर सकते हैं कि दोनों का स्लोप में से किसका, उसी तरह से जैसे हमने उसमें क्या ये बताने नहीं जा रहा हूँ मैं, 10+2 की चीज़ें है, तो आप ये कंपेयर कर सकते हैं, बता सकते हैं कि क्या है, ठीक है। तो ये हो गया इनिशियल पॉइंट, ये हो गया फाइनल पॉइंट। दो तरह के होंगे, ये हो जाएगा एडियाबैटिक एक्सपेंशन क्योंकि वॉल्यूम बढ़ रहा है, तो ये हो जाएगा एडियाबैटिक एक्सपेंशन, ठीक है। एंड ये जो होगा एडियाबैटिक कंप्रेशन, ये एडियाबैटिक कंप्रेशन, एडियाबैटिक एक्सपेंशन। अच्छा, यदि आपका सिस्टम रिवर्सिबल, अभी बताया था आपको रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल बताया था, ये क्वेश्चन गेट में बार बार पूछा है कि एडियाबैटिक एक्सपेंशन और क्या एक एडियाबैटिक एक्सपेंशन और एडियाबैटिक कंप्रेशन की बात कर रहे हैं, तो क्या एडियाबैटिक प्रोसेस का जो, क्योंकि सिस्टम के साथ इंटरेक्शन नहीं है, सराउंडिंग का कुछ भी सिस्टम से इंटरेक्शन नहीं है, तो क्या एडियाबैटिक जो होगा आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होगा? एडियाबैटिक आइसेंट्रोपिक प्रोसेस तभी होगा जब ये प्रोसेस क्या होगा, रिवर्सिबल होगा। यदि ये रिवर्सिबल नहीं है, क्वेश्चन को, इसको पॉइंट को नोट कर लीजिए, when the adiabatic process is reversible then it is a isentropic process, entropy should be remains constant. कब होगा? जब एडियाबैटिक क्या होगा, रिवर्सिबल होगा। यदि एडियाबैटिक इरिवर्सिबल है तो वो आइसेंट्रोपिक प्रोसेस नहीं होगा। अगर आइसेंट्रोपिक प्रोसेस हो रहा है, इसका मतलब क्या है, एडियाबैटिक तो है ही, इसके साथ साथ क्या है, ये रिवर्सिबल भी है। एडियाबैटिक के साथ क्या होगा, रिवर्सिबल होगा तभी होगा, ये रिवर्सिबल होगा तभी क्या होगा, ये आपका आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होगा। यदि रिवर्सिबल नहीं है तो ये आपका आइसेंट्रोपिक प्रोसेस नहीं होगा। आइसोलेटेड सिस्टम भी आपका रिवर्सिबल सिस्टम नहीं होते हैं। जैसे यूनिवर्स है आपका आइसोलेटेड सिस्टम है, बट ये आपका आइसेंट्रोपिक प्रोसेस नहीं है। Entropy every instant of time क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है यूनिवर्स का। क्यों चेंज हो रहा है? क्योंकि डे टू डे पॉपुलेशन बढ़ रही है, डे टू डे व्हीकल्स बढ़ रहे हैं, नंबर्स ऑफ व्हीकल्स बढ़ रहे हैं, नंबर्स ऑफ प्लांट्स कट रहे हैं, लग रहे हैं, नंबर्स ऑफ एक्टिविटी बढ़ रहे हैं, घट रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है, रिवर्सिबल नहीं है। ये सब चीज़ें क्या है, वो रिवर्स बैक नहीं हो सकता है। तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं हम लोग, एडियाबैटिक जो होता है, एडियाबैटिक या आइसोलेटेड सिस्टम रिवर्सिबल भी हो सकता है, इरिवर्सिबल भी हो सकता है।
यदि आपका एडियाबैटिक प्रोसेस जो है वो रिवर्सिबल है तभी वो आपका आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होगा, यदि रिवर्सिबल नहीं है तब वो क्या होगा, आइसेंट्रोपिक नहीं होगा। मतलब ये अगर रिवर्सिबल है तो ये क्या हो जाएगा, isentropic process, entropy should be constant. अगर ये रिवर्सिबल नहीं है तो वो आपका एंट्रोपी कांस्टेंट नहीं होगा इरिवर्सिबल प्रोसेस में। तो ये हो गया आपका कांस्टेंट वॉल्यूम, ये एडियाबैटिक प्रोसेस हो गया, ठीक है। एडियाबैटिक प्रोसेस में वर्क डन निकालना तो क्या निकालना होगा, हमें ये निकालना होगा। अब सिमिलरली जैसे पहले आपने रिलेशन देखा था उसी तरह से हम वर्क डन निकालेंगे। तो वर्क डन इक्वल टू क्या होता है, work done dW is equal to क्या है, P into dV। फिर हम यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ पे दो वेरिएबल है, दो वेरिएबल को क्या करें हम सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दे रखा है कि P V gamma to the power K, तो P equal to क्या हो जाएगा, K upon V to the power gamma. इसको अगर यहाँ पे पुट कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, K and into क्या हो जाएगा, D V upon V to the power gamma, ठीक है, ये आ गया। अब हम इसको क्या करें, इंटीग्रेट कर दे, तो W net equal to क्या हो जाएगा, इंटीग्रेट करेंगे तो K into D V and V to the power gamma, और इंटीग्रेट कर दीजिए इसको, ठीक है। तो इसको इंटीग्रेट करेंगे dW, तो dW को हम इंटीग्रेट कर दिए तो ये आ जाएगा हमारा W net, ये हो गया, इंटीग्रेशन कर दीजिए, इसको इंटीग्रेट कर दीजिए, गामा है तो VI to VF, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा। तो अब इसको जब हम इंटीग्रेट करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा W net and ये क्या हो जाएगा, K बाहर निकाल लीजिए और ये हो जाएगा आपका गामा। तो इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, V to the power gamma minus one upon gamma minus one, यही तो होगा, ठीक है। तो ये क्या आ गया हमारा, ये आ गया आपका कि K upon gamma minus one into V to the power gamma minus one, ये हो जाएगा VI and ये आपका VF। तो एक बार जब VF put up करेंगे तो ये आ जाएगा minus VI to the power gamma minus one, clear. अब जरा सा देखिए K को हम लोग देखते हैं, तो K equal to हमारा क्या रिलेशन है, ये बोलता है अब इनिशियल पॉइंट पे लगाए तो क्या हो जाएगा कि PI VI to the power gamma, final पे लगाएंगे तो क्या हो जाएगा PV PF and VF to the power gamma equal to constant, क्योंकि रिलेशन ही है कि PV to the power gamma equal to constant, मतलब एवरीवेयर कहीं भी आप लेते हैं इस पॉइंट पे, इस लाइन पे कहीं भी आप जाएंगे तो PV to the power gamma क्या होगा, ऑलवेज कांस्टेंट आएगा। तो ये K का वैल्यू हम यहाँ पे पुटअप कर दें। तो यहाँ पर क्या करते हैं हम लोग, ये आपका F है तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि K into V F to the power gamma minus one, ठीक है, एंड ये क्या हो जाएगा K into V I to the power gamma minus one and upon क्या हो जाएगा गामा माइनस वन, ठीक है।
अब के के जगह पे जहाँ पे आपका VF है हम ये वैल्यू पुट करते हैं PF VF to the power gamma, एक पर्टिकुलर रिलेशन आ जाएगा, आपको याद करने में रहेगा, अदरवाइज आप के का वैल्यू कोई भी पुट कर सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा PF VF to the power gamma into VF to the power gamma minus one minus ये क्या हो जाएगा PI VI to the power gamma minus one into क्या हो जाएगा VI to the power gamma minus one, ठीक है। एंड ये हो जाएगा हमारा upon what, upon gamma minus one, सही है। चलिए अब आगे, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज्वाइन कीजिए, ठीक है। चलिए अब इसको देखते हैं। अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे देखिए v to the power gamma and gamma minus one, ठीक है। अच्छा इसको जरा सा हमें चेंज करना था, क्या चेंज करना था जरा सा देखिए, इसको हम लोग, अच्छा क्वेश्चन ये था गड़बड़ हो गया, जो हम लोग इंटीग्रेट किए थे dW equal to K upon V to the power gamma into dV, इसको जब हम इंटीग्रेट करेंगे तो ये आ जाएगा W net is equal to ये v to the power ये k and v to the power minus gamma dV था, ना कि गामा था। अगर आपको ध्यान होगा तो वो वहाँ पे मिस्टेक्स थे, जो ध्यान नहीं दिया तो मिस्टेक्स हो गए। ये हो गया आपका कि k into v to the power minus gamma plus one and ये हो जाएगा minus gamma plus one and limit V I to V F, V I to V F। अब इसको अगर चेंज करते हैं तो ये क्या हो जाएगा के एंड के, ये हो जाएगा आपका कि वन माइनस गामा एंड ये हो जाएगा कि V F to the power minus gamma plus one and minus V I to the power minus gamma plus one, ये आएगा, ठीक है। चलिए अब हम के के जगह पे वही जो वैल्यू पुट कर रहे थे वो आ जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा क्या कि 1 upon gamma minus sorry 1 upon 1 minus gamma and k के जगह पर क्या डाल दिया कि P I into V I P F into V F, P F into V F to the power gamma and V F to the power minus gamma plus one, ठीक है। एंड इसके जगह पर डाल देंगे के का value P I V I to the power gamma and V to the power V I to the power minus gamma plus one, ठीक है, अब चले आगे, तो ये हो जाएगा हमारा, देखिए V to the power gamma, V to the power minus gamma, तो माइनस प्लस के गामा क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो ये हो जाएगा 1 upon 1 minus gamma and ये हो जाएगा P F V F minus P I V I, ठीक है, ये आएगा। अब जैसा देखिए ये 1 माइनस गामा है, gamma is always greater than 1, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं क्या कि W net is equal to P I V I minus P F V F upon gamma minus 1। This is the relation. ये हमारा वर्क डन का रिलेशन आया किसमें, एडियाबैटिक प्रोसेस में। जब एडियाबैटिक प्रोसेस क्या हो जाएगा आपका होगा तो ये वर्क डन का रिलेशन होगा। ये हमें फाइनल वर्क डन का रिलेशन आया एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए, ठीक है। तो वर्क इसमें TS diagram और ये सब, जब आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होगा तो इंट्रोपी कांस्टेंट, और जब रिवर्सिबल होगा इंट्रोपी कांस्टेंट, तो इंट्रोपी को कांस्टेंट करके हम वर्टिकल लाइन डाल देंगे TS diagram में। यदि आपका इंट्रोपी कांस्टेंट नहीं है तो फिर उसका डायग्राम ऐसे ही बनेगा, ठीक है। ये हो गया आपका वर्क डन का रिलेशन। अब TS diagram देख लीजिए इसका, फिर ये समाप्ति है। फिर नेक्स्ट क्लास में हम लोग इस पर न्यूमेरिकल्स देखेंगे, जो साइकिल पे न्यूमेरिकल्स आते हैं वो देखेंगे। इसमें ऑटो साइकिल, डीजल साइकिल भी बचा हुआ है, तो वो सब करेंगे नेक्स्ट में। पहले इसको हम लोग, अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, डिफरेंट डिफरेंट थर्मोडायनामिक प्रोसेस देखा, ठीक है। तो अब इसको देखिए, TS diagram की अगर बात करें तो TS diagram कैसे बनेगा, TS diagram, ठीक है। जब एडियाबैटिक प्रोसेस रिवर्सिबल हो रहा है तब क्या होगा, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस। आइसेंट्रोपिक कब होगा, आइसेंट्रोपिक होगा तो ये ऐसे बनेगा, ठीक है। ये है पॉइंट I and ये है आपका पॉइंट F। तो S I is equal to क्या हो गया, S I is equal to S F। इसका मतलब क्या हो गया, एंट्रोपी is remains constant. तो ये क्या हो जाएगा आपका आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होगा, ठीक है। ये होगा आपका adiabatic heating and adiabatic cooling, ठीक है। एडियाबैटिक आपका heating and cooling isentropic process जब रिवर्सिबल होगा तभी ये बनेगा, अगर आपका इरिवर्सिबल है तो ये डायग्राम नहीं बनेगा। क्लियर। चलिए अब एक टर्म्स हम लोग देखते हैं, पॉलिन्ट्रोपिक प्रोसेस क्या है। जो पॉलिन्ट्रोपिक प्रोसेस है उसी से आपके सारे डायग्राम्स आए हैं। पीवी डायग्राम की अगर बात करें तो जरा सा देखिए, जो पॉलिन्ट्रोपिक प्रोसेस होता है PV to the power n equal to constant, ठीक है। If n equal to 0, अगर 0 हो गया तो क्या हो गया आपका, P equal to constant, that is what, this one is isobaric, जो हम लोगों ने फर्स्ट में किया था, constant pressure process. If n equal to 1, तो P V equal to constant, this one is third process. क्या पढ़ा था हमने, आइसोथर्मल।
If n equal to what, gamma, n equal to gamma, then PV to the power gamma equal to constant। ये क्या पढ़ा हमने फोर्थ में, एडियाबैटिक, ठीक है। अच्छा, उसके बाद if n equal to infinity, if n equal to infinity आपको बहुत ज़्यादा है तो क्या हो जाएगा, सिर्फ आपको जो बचेगा वो हो जाएगा आपका v to the power infinity, बहुत बड़ा वॉल्यूम है तो v equal to constant का फॉर्म आएगा, मतलब ये हो जाएगा आपका प्रोसेस टू आइसोकोरिक। अब जरा सा इसका डायग्राम देखिए कैसे वेरी करेगा। ये है आपका P and ये है आपका V, ठीक है, PV diagram. अगर इसको देखें तो सबसे पहले n equal to 1, n equal to 1 आपको क्या आएगा, ये आएगा। अगर आप देखेंगे इसको n equal to 0, n equal to 0 ये हो गया आइसोबारिक, ठीक है। उसके बाद क्या है, n equal to 1, n equal to 1 तो ये कैसे आएगा, ये आएगा आपको आइसोथर्मल, ठीक है, ये आ जाएगा आपको ऐसे, ये आएगा आपका n equal to 1, n equal to 2 ऐसे, ठीक है, n equal to 3 ऐसे, ये चेंज होता जाएगा, n equal to 1, n equal to 2, n equal to 3, and जब n equal to infinity आएगा तो ये आ जाएगा ऐसे। तो ये क्या है आपका, ये आपका कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है, ठीक है, ये आपका कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है, ठीक है, वॉल्यूम कांस्टेंट है, ये आपका प्रेशर कांस्टेंट है। तो इस तरह से क्या होता है, जो पॉलीट्रोपिक प्रोसेस होता है वही आपका डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस में n का जब वैल्यू चेंज करते जाते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट थर्मोडायनामिक प्रोसेस होता जाता है। यदि आपके पास पॉलीट्रोपिक प्रोसेस कहीं दे रखा है तो वर्क डन का रिलेशन जो हमने एडियाबैटिक में निकाला है कि PI VI minus PF VF upon gamma minus 1, तो वहाँ पर क्या हो जाएगा n minus 1। यदि n का वैल्यू 2 3 4 5 6 F2 10 दे रखा है, क्योंकि आपको देखा जाए तो जो आपका एडियाबैटिक प्रोसेस उसमें गामा का वैल्यू 0 से आपका 1 के बीच में होता है, 1 से 2 के बीच में ही आता है, 1.33, 1.41 एंड 1.67, इसी के बीच में वेरी करता है। तो आप इसमें अगर देखेंगे तो इसमें क्या है, पॉलीट्रोपिक प्रोसेस में आप n का वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट भी रख सकते हैं, n का वैल्यू 10 भी रख सकते हैं, n का वैल्यू 5 भी रख सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू के लिए। तो यही रिलेशन हम यूज करेंगे और उसके लिए ये रिलेशन यूज होगा PV to the power n equal to constant। तो ये था आज का क्लास जिसमें हमने क्या देखा, different different types of the thermodynamic process देखा और उसमें क्या क्या वर्क डन होते हैं उसका रिलेशन हमने देखा है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग इस पर न्यूमेरिकल्स देखेंगे। आप लोग को अगर कोई डाउट हो या कुछ इशू हो तो आप कमेंट करके इसमें रिप्लाई कर सकते हैं, बता सकते हैं कि सर ये चीज़ें समझ में नहीं आई या फिर जो भी डाउट होंगे तो उसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में क्लियर कर लेंगे। और आगे हम नेक्स्ट में इसमें हम GATE 2021, 22, 21, 20, 19, 18, इसमें जितने भी थर्मोडायनामिक्स पे इस पे साइकिल पे जो बेस्ट न्यूमेरिकल्स आए होंगे हम लोग उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आप लोग जब भी मैं मैसेज डालूँ इसमें या फिर आपको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जब भी ऑनलाइन हूँ तो आपको पता चल जाए और आप ज्वाइन कर सकें, ठीक है। चलिए, okay, thank you, have a nice day. कहाँ जाना है?